राम भक्ति पे आपने कोई कॉपीराइट नहीं कर लिया है अपना। राम भक्ति पे आपने कोई कॉपीराइट नहीं कर लिया है अपना। जब BJP का अस्तित्व नहीं था, जनसंघ नहीं था, पॉलिटिकल सिस्टम नहीं थे, BJP वालों ने ये भ्रम पाल लिया कि नहीं सब हमने आंखें खोली तो सूरज चांद निकल आए हैं, तो फिर हमारे लिए विनाशकारी साबित हो जाएगा। मुगलों का शासन था तब भी हनुमान जी थे, अंग्रेजों का शासन था तब भी हनुमान जी थे।
दोस्तों 2023 में कई राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिनमें से एक मध्य प्रदेश भी है। लेकिन अब मध्य प्रदेश में बगावती तेवर दिखाई देने लग गए हैं, वो भी पार्टी के दिग्गज नेताओं की बात कर रही हूं। BJP की नेत्री, BJP से पूर्व मुख्यमंत्री रही उमा भारती की। यहाँ दोस्तों उमा भारती के कुछ समय से जो बयान सामने आ रहे हैं वो लगातार इस बात को प्रदर्शित कर रहे हैं कि वो कितनी नाराज चल रही हैं BJP से, और अगर वो नाराज रही तो सीधे तौर पर 2023 में BJP को 25% सीटों पर नुकसान उठाना पड़ सकता है। और वो कैसे, ये मैं आपको इस खबर में बताऊंगी। साथ ही ये भी दिखाऊंगी दोस्तों कि किस किस समय पर उमा भारती ने भाजपा से नाराजगी जताई है और अभी नया ताजा बयान BJP को लेकर, साथ ही अंधभक्तों को लेकर उनका क्या आया है, वो मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाली हूं। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा। दोस्तों उमा भारती जो कि BJP की दिग्गज नेता हैं, आपने देखा होगा कि BJP किस तरीके से अभी इस वक्त उनसे किनारा करती आ रही है, दरकिनार कर रही है, उनको कहीं ना कहीं नज़रअंदाज किया जा रहा है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से जो उनकी तलखियां हैं वो तो साफ सीधे तौर पर नजर आती ही रही हैं। शराबबंदी को लेकर कई बार उन्होंने मोर्चा खोला, खुद अपने मुख्यमंत्री के खिलाफ ही उन्होंने मोर्चा खोल दिया। अब कभी शराब की दुकानों पर वो गोबर फेंकती नजर आई तो कभी शराब की दुकानों पर पत्थरबाजी करती हुई नजर आई, पत्थर फेंकती हुई नजर आई। लेकिन अब देखिए उनका जो बयान है ये साफ सीधा दर्शा रहा है कि 2023 के विधानसभा चुनाव से पहले उमा भारती कोई बड़ा खेला कर सकती है। दोस्तों अभी जो ताजा बयान है वो देखिए आपके स्क्रीन पर इस वक्त मैं ट्वीट दिखा रही हूँ एक शख्स का, वो लिखते हैं सीधे तौर पर कि उमा भारती ने बयान दिया है कि BJP विरो, BJP विरोधी बयान वो दे रही हैं और उमा भारती ने लेटेस्ट बयान में अपने कहा है कि राम भक्ति BJP का कॉपीराइट नहीं है, राम और हनुमान BJP कार्यकर्ता हैं भी नहीं। अगर हम BJP वालों ने यह भ्रम पाल लिया है कि हमने आंखें खोली तब सूरज चांद निकला है, तो फिर यह हमारे लिए विनाशकारी होगा। अब सबसे पहले आपको इनका ये बयान मैं सुना देती हूँ, उसके बाद जिस जिस वक्त इन्होंने भाजपा के विरोध में बयान दिया है दोस्तों वो मैं आपको सुनाऊंगी, लेकिन उससे पहले ये वीडियो देखिए आप।
और कोई संप्रदाय या समुदाय किसी पार्टी का बंधक नहीं हो सकता। भगवान राम और हनुमान भी ये BJP के कार्यकर्ता नहीं है।
जब BJP का अस्तित्व नहीं था, जनसंघ नहीं था, पॉलिटिकल सिस्टम नहीं थे, मुगलों का शासन था तब भी हनुमान जी थे, अंग्रेजों का शासन था तब भी हनुमान जी थे, और जब कलयुग के प्रारंभ के पहले द्वापर था तब भी हनुमान जी और राजा रामचंद्र जी थे। अगर हम BJP वालों ने ये भ्रम पाल लिया कि नहीं सब हमने आंखें खोली तो सूरज चांद निकल आए हैं, तो फिर हमारे लिए विनाशकारी साबित हो जाएगा। हमें इस अहंकार से मुक्त रखना, हनुमान जी के रहना है, हनुमान जी का कोई भी भक्त हो सकता है।
जी, तो उमा भारती का बयान आपने ध्यान से सुना होगा तो आपको समझ में आया होगा कि BJP से कितनी नाराज चल रही है, किस हद तक नाराज चल रही है। क्योंकि BJP जो राम के नाम पर राजनीति करती है, BJP के समर्थक जो राम के नाम पर धमकाते हैं, भड़काते हैं और लगातार अभिनेताओं से लेकर अभिनेत्रियों, फिल्मों, अब चाहे आप बात कर लीजिए मुस्लिम समुदाय, इन सबको हिंदू धर्म में और हिंदू धर्म की आस्था के साथ, हिंदू धर्म के राम भगवान के साथ खिलवाड़ के साथ, इन्हीं सब चीज़ों को लेकर निशाना साधते आए हैं जितने भी BJP समर्थक हैं, साथ ही BJP जो है। लेकिन BJP की ही एक नेत्री और BJP से पूर्व मुख्यमंत्री रह चुकी उमा भारती इस तरीके का बयान अगर वो दे रही हैं तो ये हैरान कर देने वाला है दोस्तों। अब मैं आपको बताना चाहूंगी कि उमा भारती ने अभी सिर्फ इस लेटेस्ट बयान में ही BJP के खिलाफ अपना रवैया नहीं दिखाया है। इससे पहले वो एक कार्यक्रम में शामिल हुई थी दोस्तों, जिसको लेकर उन्होंने बाकायदा ट्वीट्स किए हैं अपने ट्विटर अकाउंट पर, और उन्होंने ये भी कहा है कि जो मैंने कहा है उसके लिए मैं माफी नहीं मांगूंगी, उसका खंडन करने की मुझे कोई जरूरत नहीं है। तो इस बयान के बाद जब बवाल मचने लग गया, जब आ, काफी ज्यादा निंदा एक तरीके से इनके बयान की इसीलिए हुई कि ये BJP के खिलाफ कहीं ना कहीं ये बयान जा रहा है कि BJP को वोट दो ना दो, मैं ये नहीं बोलती कि तुम BJP BJP को वोट दो। तो ये कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि BJP के विरोध में उमा भारती बयान देती हुई नजर आ रही है। लेकिन उमा भारती ने बाद में साफ सुथरा क्लियर कर दिया कि इस बयान का खंडन करने की मुझे कोई जरूरत नहीं है, जिसके जरिए वो ये संकेत देना चाह रही हैं कि मैंने जो बयान दिया है सोच समझ कर दिया है, संकेत देने की कोशिश किया और इसके लिए आगे भी मैं माफी नहीं मांगूंगी, ये संकेत उन्होंने देने की कोशिश की है। साथ ही देखिए, उनको अच्छी तरीके से पता है कि जातिवाद जो मुद्दा है ये विधानसभा चुनाव में बहुत काम आने वाला है, इसलिए इस वक्त लोधी समाज के जरिए वो अपनी राजनीति साधने की कोशिश कर रही है और अपनी नाराजगी जाहिर करने की कोशिश कर रही है दोस्तों, जो कि BJP से उनकी है। अपने समाज से BJP के लिए वो वोट नहीं मांगेंगी, कहीं ना कहीं ये वो बोलती हुई नजर आ रही है। क्योंकि आपकी जानकारी के लिए मैं बताना चाहूंगी कि उमा भारती को कल्याण सिंह जी के बाद लोधी समाज का बड़ा नेता माना जाता है दोस्तों। और अगर मैं थोड़ी डेमोग्राफी की आप, आपको बात करूं, जो मध्य प्रदेश की जो वोट बैंक है उसमें लोधी समाज की जो हिस्सेदारी है 60 से पैंसठ सीटों, यहाँ दोस्तों पैंसठ विधानसभा सीटों पर लोधी समाज की हिस्सेदारी है। अब आप समझ सकते हैं कि अगर वो उस समाज से कह रही हैं कि मैं तुमको नहीं कहूंगी कि तुम BJP को वोट दो, खुद सोचो समझो, निर्णय लेकर वोट दो, अपना हित ध्यान में रखो, उसके बाद वोट दो। तो कहीं ना कहीं देखिए BJP के हाथ से लोधी समाज का जनाधार खिसक सकता है, ये भी कहा जा सकता है। अब साध्वी प्रज्ञा ठाकुर को लेकर भी उमा भारती पहले बयान दे चुकी है। साध्वी प्रज्ञा ठाकुर का बयान दोस्तों आपको याद होगा, कर्नाटक में उन्होंने बयान दिया था कि अपनी जो सब्जी काटने वाला जो छुरी है, जो चाकू है, उसको तेज कर लो, धार दे दो, क्योंकि लव जिहाद जो करते हैं उनको उनकी भाषा में जवाब देना पड़ेगा, क्या पता कब जरूरत पड़ जाए। यह बयान उन्होंने दिया था। अब इस पूरे बयान पर, साध्वी प्रज्ञा ठाकुर के बयान पर कहीं ना कहीं आपत्ति जताई थी आ, उन्होंने, और ये कहा था उन्होंने कि हथियार रखना तो ठीक है, लेकिन मैं हिंसा के खिलाफ हूं। उमा भारती ने बात कही थी। उमा भारती ने क्या कुछ कहा था उनका ये वीडियो भी आपको दिखा देते हैं दोस्तों, ये वीडियो भी देखिए आप।
बयान दिया है अभी हाल ही में भोपाल सांसद हैं, तो हिंदुओं को चाकुओं में धार लगवा लेना चाहिए।
इसका उत्तर तो वही देंगी। मैं ये कहूँगी कि हमारे नहीं बल्कि संसार में शस्त्र वर्जित नहीं है। वैध शस्त्र के तो लाइसेंस ही मिलते हैं ना, तो वर्जित कहाँ से हुए? सरकारी लाइसेंस देती है। लेकिन हिंसा वर्जित है, हिंसक भाव नहीं होना, हिंसा का मन में सोच भी नहीं होना। दया, करुणा, क्षमा, परोपकार, यही धर्म के अंग हैं। बाकी शस्त्र के तो वैध लाइसेंस ही मिलते हैं।
दीदी आपको क्या?
तो उमा भारती साफ सीधे तौर पर BJP की सांसद, भोपाल से ही सांसद, मध्य प्रदेश से ही सांसद, उनका विरोध करती हुई नजर आ रही हैं साध्वी प्रज्ञा के बयान पर। साध्वी तो देखिए कथित तौर पर साध्वी बोला जाएगा, साध्वी तो असल में वो नहीं है। प्रज्ञा सिंह ठाकुर के बयान पर यहाँ सीधे तौर पर वो आपत्ति दर्ज करती हुई नजर आ रही हैं। क्या कुछ कहा आपने सुना दोस्तों? तो इसी से देखिए अंदाजा लगाया जा सकता है कि वो BJP से किस हद तक नाराज हैं और नाराजगी किस रूप में समय समय पर जाहिर करती आई हैं। अब कांग्रेस का इसको लेकर क्या कहना है वो भी आपको बताना चाहेंगे। देखिए कांग्रेस के नेता हैं और पूर्व नेता प्रतिपक्ष रह चुके हैं अजय सिंह जी। अजय सिंह ने कहा है कि उमा भारती के संघर्ष को भाजपा भूल गई है। उमा भारती सम्मानित नेता हैं, लेकिन भाजपा ने उन्हें दूध से मक्खी की तरह निकालकर फेंक दिया है। उनकी पीड़ा बिल्कुल जायज है। अजय सिंह ने क्या कुछ कहा अपने बयान में, उनका वीडियो भी आपको दिखा देते हैं, ये वीडियो भी देखिए आप।
उमा जी को मैं बहुत आदर करता हूं और उन्हीं की बदौलत 2003 में कांग्रेस पार्टी चुनाव हारी और उनकी मेहनत से भारतीय जनता पार्टी पिछले 18 साल से सत्ता में है। जिस तरह से उनको दूध से मक्खी फेंकी जाती है उस तरह से निकाल दिया गया हो, आज ये बात न करें तो क्या करें। उनकी पीड़ा समझने की कोशिश करिए और जिस जिस समाज को उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से भारतीय जनता पार्टी में जोड़ा, स्वाभाविक है उनकी पीड़ा सामने आ गई।
तो साफ सीधे तौर पर वो ये बता रहे हैं कि कहीं ना कहीं BJP से नाराजगी है और वो साफ सीधे तौर पर जाहिर करती हुई नजर आ रही है उमा भारती, जिसमें कोई बुराई नहीं है। देखिए क्योंकि देखिए मुख्यमंत्री रह चुकी हैं, उसी प्रदेश की जिस वक्त इस व-, अ, उन्हें BJP जो है दरकिनार करने की कोशिश कर रही है, नजरअंदाज करने की कोशिश कर रही है, उसी प्रदेश की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं, तो पार्टी में तवज्जो नहीं दी जा रही है, इसका मतलब इसीलिए शायद इतनी नाराजगी जाहिर हो रही है। और अगर ये नाराजगी बरकरार रही दोस्तों, तो जैसा मैंने आपको शुरुआत में बताया, 25% वोट बैंक पर ये भारी पड़ सकता है और BJP को 25% सीटों पर देखिए नुकसान हो सकता है। साफ सीधे तौर पर उमा भारती खुलकर बोली हैं कि जो मैंने बोला है मैं उसका खंडन नहीं करूंगी। इसका मतलब क्या है कि वो ये नहीं चाहती हैं कि BJP जो है, BJP से आगे जाकर उनको इस बात के लिए थोड़ी निराशा हो या माफी मांगनी पड़े। ये बात वो बोलती आई है दोस्तों कि बी-, अ, BJP मेरी पार्टी है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मेरे नेता हैं, लेकिन बावजूद इसके अगर इस तरीके का बयान देती हैं, वो लगातार नाराजगी भरे बयान देती हैं, तो इससे क्या समझा जाए, संकेत क्या जाते हैं? साफ सीधे तौर पर ये दर्शा रहा है, दर्शा रहा है दोस्तों कि लोधी समाज को वोट ना देने के लिए ये बड़ा बयान पहली बात तो उन्होंने दे दिया, फिर साद-, अ, प्रज्ञा सिंह ठाकुर को लेकर उन्होंने बयान दे दिया, फिर उन्होंने कहा कि, अ, राम भगवान पर आपका कॉपीराइट नहीं है। इन तमाम बयानों से कहीं ना कहीं पता चल रहा है दोस्तों कि आने वाले समय में 2023 में मध्य प्रदेश में BJP को तगड़ा झटका लग सकता है अगर उसने उमा भारती की नाराजगी को खत्म करने के लिए कोई भी निर्णय अभी नहीं लिया, तो ये बहुत ही ज्यादा हानिकारक साबित हो सकता है विधानसभा चुनाव के लिहाज से। दोस्तों अब देखना होगा कि उमा भारती के जो बयान है, ये जो सिलसिला है, ये आगे जारी रहता है या फिर BJP इस पर कोई कड़ा कदम उठाती है। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको ये पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।